हेलो एवरीवन, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्लेटफॉर्म स्टडी विद Ritesh में। प्यारे बच्चों 30 अक्टूबर 2024 को first round seat allotment letter जारी कर दिया जाएगा और अब ऐसे में हमारे छात्रों का पूछना है कि सर क्या हमें कॉलेज मिलेगा, क्योंकि सर इस बार तो सीटों की संख्या भी बढ़ गई है, जीएनएम में भी सीटों की संख्या बढ़ गई है, एएनएम में भी सीटों की संख्या बढ़ गई है, तो सर क्या मैं एलिजिबल हूँ, यानी मुझे कोई ना कोई कोर्स मिल सकता है कि नहीं मिल सकता है। आज किस वीडियो में हम लोग बेसिकली इसी के ऊपर चर्चा करेंगे और साथ ही साथ यहाँ पे हम आपको काफी स्टूडेंट का रैंक कार्ड भी यहाँ पे लाइव दिखाएँगे और आपसे पूछेंगे, ठीक है। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगी, यानी first round seat allotment letter में जो बच्चों का नाम आएगा, है ना, कितने रैंक तक वाले बच्चों का लिस्ट में नाम आएगा, यानी कितने रैंक तक वाले बच्चों को फर्स्ट राउंड में मिलेगा, ठीक है। ये सारी चीजें मैं यहाँ पे कवर करूँगा, यानी डिस्कस करूँगा आपके साथ, और साथ ही साथ आपको कुछ बच्चों का यहाँ पे मैं रैंक कार्ड भी दिखाऊँगा और बताने का कोशिश करूँगा कि इन्हें मिलेगा या नहीं मिलेगा, और इसी बेसिस पे आप जो है अपने रैंक कार्ड से भी जो है मिला सकते हैं हमारी इस कट ऑफ लिस्ट की वीडियो से, यानी अभी मैं जो आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताऊँगा उसी कट ऑफ से जो है आप अपने रैंक कार्ड को मिलाइएगा। अगर आपका रैंक इसके अंतर्गत होगा, यानी इसी से मैच करेगा, तो आप समझ लेना कि 30 अक्टूबर को आपका भी first round seat allotment result में नाम आ जाएगा, यानी आपको भी कॉलेज मिल जाएगा, है ना। चलिए, तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले, सबसे पहले यहाँ पे हम आपको बता देते हैं भैया, सीटों की संख्या तो बढ़ गई है, यानी टोटल, टोटल 5070 सीटें हैं, ठीक है। अगर हम देखिए सबसे पहले हम लोग बात करेंगे ऐसे छात्र जिनकी रैंक बहुत ही ज्यादा है, बहुत ही ज्यादा, 5000, 6000, 7000, 8000, 10000, 12000, ठीक है। तो आप लोग एक बार समझ लो, ठीक है। अब सीटों की संख्या बड़ी है तो इसका ये मतलब नहीं है प्यारे छात्रों कि जिनका रैंक 20,000 है, 30,000 है, 50,000 है, 60,000 है, 70,000 है, 80,000, 1 लाख है, 1.5 लाख है, उनको भी मिल जाएगा। नहीं, यहाँ पे आप इस वीडियो के माध्यम से हर एक चीज आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए पहले जो सीटों की संख्या थी वो 4500 समथिंग थी, लेकिन अभी जो है, अभी आप देख सकते हो अभी यहाँ पे टोटल सीट कितनी हो गई है एएनएम की, है ना। एएनएम की कट ऑफ क्या रहेगी, यानी एएनएम में टोटल सीटों की संख्या यहाँ पे आप देख सकते हो 5070 है, ठीक है। अब यहाँ पे बात ये आती है सर 5070 है तो हम अपना रैंक कार्ड देखेंगे, ठीक है। तो आपको पीएम ओपन रैंक में देखना है, यूआर कैटेगरी है तो 12000 तक है तो मिल जाएगा, ठीक है, मिलने की संभावना है, 12000 तक है तो काउंसलिंग किए हो तो अच्छी बात है, है ना। तो मैंने बार-बार आपको कहा था कि आपको यूआर रैंक कंसीडर नहीं करना है, यानी यूआर रैंक इनके लिए जो स्पेशली, जो स्पेशली कहीं ना कहीं जिनका कोई रिजर्वेशन नहीं है, है ना।
जिनका कोई भी रिजर्वेशन नहीं है मतलब स्पेशली वो बच्चे जनरल कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं तो वो यूआर रैंक कंसीडर करेंगे। लेकिन बाकी बच्चे, यानी अगर सोचो कि मैं हूँ, मैं बीसी में आता हूँ तो मैं यूआर रैंक को कंसीडर नहीं करूँगा, या मैं एबीसी में आता हूँ तो मैं ईबीसी रैंक को कंसीडर करूँगा, मैं अगर बीसी में आता हूँ तो बीसी को कंसीडर करूँगा, एससी में आता हूँ तो एससी रैंक को मैं देखूँगा। अपना कैटेगरी रैंक देखना है, ठीक है, यूआर को नहीं देखना है। कौन बच्चे देखेंगे? यानी जो बच्चे केवल यूआर कैटेगरी के हो, जिनके पास ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट भी नहीं है, वो बच्चे यूआर रैंक को कंसीडर करेंगे। तो अगर आपका बीसी रैंक है, यानी बीसी बैकवर्ड कास्ट, और अगर आपका 2100 रैंक के अंदर, यानी पीएम ओपन रैंक में बीसी में 2100 रैंक के अंदर है तो मिल जाएगा। और ईबीसी में, ईबीसी में अगर आपका रैंक 3000 के अंडर है, 3000 के अंडर है तो इजीली मिल जाएगा, ठीक है। या फिर अगर आपका कैटेगरी एससी है, एससी में भी 3000 रैंक तक वाले को इजीली मिलेगा, ठीक है। क्योंकि पिछले बार की जो कट ऑफ की वीडियो थी, यानी जब सीट की संख्या नहीं बढ़ी थी, उस समय मैंने बताया था कि एससी में 2800 रैंक तक वाले को एएनएम मिल जाएगा। जीएनएम तो नहीं मिलेगा, जीएनएम किनको मिलेगा उस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ये देख लो जिनका ज्यादा रैंक, ठीक है, जिनका ज्यादा रैंक है वो देख लो आप लोग, ठीक है। इसके बाद एसटी कैटेगरी है तो एसटी में अगर 200 रैंक तक है एसटी कैटेगरी में तो मिल जाएगा। आरसीजी में 600 रैंक तक है तो मिल जाएगा। ईडब्ल्यूएस में 2000 रैंक तक है, 2000 रैंक तक है तो ईडब्ल्यूएस में मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको ओपन रैंक में देखना है, बार बार हम बताएँगे क्योंकि पिछले बार, पिछले बार जो भी कॉलेजेस अलॉट हुए थे वो ओपन रैंक के तहत हुए थे। अब भैया बात करेंगे जिनका रैंक अच्छा है, यानी जिनको जीएनएम चाहिए, तो एक बार जान लीजिए टोटल सीटों की संख्या 1778 है और जीएनएम किनको मिलेगा तो आपको यहाँ पे देखना है फॉर जीएनएम कटऑफ, यानी अगर आपका यूआर केवल कैटेगरी है, यूआर, यूआर समझते हो, केवल जनरल, कोई सर्टिफिकेट नहीं है, तो आप लोग देखिएगा कि अगर 3000 रैंक के अंडर है तो मिलने की पॉसिबिलिटी है, फर्स्ट या सेकंड राउंड में मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन हाँ, जो बच्चे बीसी कैटेगरी के हैं, एससी हैं, एसटी हैं, आरसीजी हैं, ईडब्ल्यूएस है, डीक्यू है, तो आप लोग को यूआर रैंक कंसीडर नहीं करना है सर, आपको अपना कैटेगरी रैंक कंसीडर करना है। बीसी कैटेगरी है तो बीसी में 850 रैंक तक वाले को इजीली मिल जाएगा, क्योंकि पिछले बार सर, पिछले बार देखा कि 800 रैंक तक वाले को मिला था, लेकिन इस बार सीटों की संख्या बढ़ गई है, बढ़ गई है यानी 850 तक पक्का है, फिक्स है, मिलेगा ही मिलेगा। ईबीसी में 1000 रैंक तक वाले को मिलेगा, एससी में 1000 तक वाले को मिल जाएगा, एसटी में 50, आरसीजी में 300, ईडब्ल्यूएस में 450 रैंक है तो सेफ जोन में है, यानी ये स्पेशली जीएनएम की कट ऑफ है। अब बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनको इतना बता देने के बावजूद भी नहीं समझ में आता, तो अब क्या करेंगे, अब आइए स्टूडेंट के रैंक कार्ड को देखिए और आप इस चीज से समझने का कोशिश कीजिए। चलिए, एक स्टूडेंट है, इनका नाम है फगुनी कुमारी, ठीक है सर, फगुनी कुमारी नाम है इनका, ठीक है, इनका नेम जो है फगुनी कुमारी है, फगुनी कुमारी, ठीक है, फगुनी कुमारी है। अब इनका यूआर में, यूआर में कितना है, अब सोचो यूआर में इनका बारह हजार।
छह सौ चौवालीस है। और ईबीसी में आप खुद देख सकते हो ईबीसी में तिरालीस सौ छब्बीस है। तो अब आप ही बताओ मिलेगा? देखो जीएनएम तो मिलेगा नहीं, क्योंकि जीएनएम में अब देखो इनको ईबीसी कैटेगरी में है ये तो इनको ईबीसी रैंक देखना चाहिए। सबसे पहले अपना कैटेगरी रैंक देखेंगे। तो ईबीसी में मेरे भैया देखो जीएनएम कितने रैंक तक वाले को मिला? एक हज़ार। और एएनएम तीन हज़ार रैंक तक वाले को मिला है। लेकिन ईबीसी में इनका रैंक कितना है? ओपन में देखना है पीएम ओपन रैंक में। ईबीसी में इनका रैंक जो है तिरालीस सौ छब्बीस है। तो भैया अब इनको कैटेगरी से तो मिलेगा नहीं, कैटेगरी से नहीं मिलने वाला, ठीक है। इनको जो है ना सर कैटेगरी से नहीं मिलने वाला, क्योंकि तीन हज़ार रैंक तक वाले को मिलेगा और इनका एबीसी में तिरालीस सौ छब्बीस है, नहीं मिलने वाला, ठीक है। हाँ, लेकिन सर यहाँ पे, यहाँ पे इनको मिल सकता है। देखो यूआर में मैंने बारह हजार तक बताया था, ठीक है। तो अब, अब देखो कैटेगरी से नहीं मिलेगा तो अब इनको यूआर से हो सकता है, अगर सीट खाली रहे तो बोर्ड जो है यूआर से कंसीडर करेगा इनको देने का। लेकिन यूआर में भी इनका बारह हजार छह सौ चौवालीस है, ठीक है। तो अगर फर्स्ट राउंड में सोचो बारह हजार रैंक तक वाले को मिल गया, तो सेकंड में अगर इन्होंने काउंसलिंग किया हुआ है अभी, ठीक है, तो बहुत अच्छी बात है। तो इनको सेकंड राउंड में, सेकंड राउंड में हो सकता है कि मिल जाए, यूआर से मिले, ईबीसी से शायद नहीं मिले, यूआर से मिल सकता है, ठीक है। अगर इनका कैटेगरी रैंक से नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो यूआर से मिलने की पॉसिबिलिटी है, तो बोर्ड यहाँ पे यूआर कैटेगरी से इनको देगा, ठीक है। चलिए अब इसके बाद एक और समझते हैं सर, एक और समझते हैं। अब जैसे एक और बच्ची है, इनका रैंक आप देख सकते हो, खुशी नाम है इनका, ठीक है, खुशी नाम है, और इनका यूआर कैटेगरी में, यूआर में तिरपन सौ चार है और बीसी में इनका चौबीस सौ पचास है, बीसी से चौबीस सौ पचास है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखिए सर, यहाँ पे इनको यूआर में तिरपन सौ चार है, बीसी में चौबीस सौ पचास है। यानी देखिए बीसी कैटेगरी में देखो जीएनएम 850 रैंक तक वाले को मिलेगा और एएनएम बीसी कैटेगरी में 2100 रैंक तक वाले को मिलेगा। तो भैया यहाँ पे 2450 है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा मतलब इनको रिस्क है, मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता है। फर्स्ट राउंड में नहीं मिलेगा लेकिन सेकंड में मिल जाएगा। लेकिन हाँ, इनको फर्स्ट राउंड में मिलेगा। देखो इनको कैटेगरी से नहीं मिल सकता सर, इनको कैटेगरी से, इनका जो बीसी कैटेगरी है, बीसी कैटेगरी से फर्स्ट राउंड में तो नहीं मिलेगा क्योंकि 2100 रैंक तक वाले को मिलेगा। हो सकता है सेकंड में मिले या मॉपअप में मिले, सीट अगर खाली रहा तब मिलेगा। लेकिन हाँ, इनको बोर्ड चाहे तो यूआर से दे सकता है। क्यों? क्योंकि सर यूआर में 12000 रैंक तक वाले को मिलेगा और इनका रैंक कितना है यूआर में? देखो यूआर कैटेगरी से काफी अच्छा रैंक इन्होंने दिया है, यानी तिरपन सौ चार। तो इन्हें देखो कैटेगरी में ये लाई नहीं कर रही है, कैटेगरी में मतलब बीसी में इक्कीस सौ वाले को मिलेगा, लेकिन इनका बीसी में 2450 हो गया है। तो ठीक है, कैटेगरी से नहीं मिलेगा। अगर कैटेगरी से नहीं मिलता है तो बोर्ड फिर यूआर से देखेगा और यूआर में अगर आप इसके क्राइटेरिया के अंतर्गत आते हैं, यानी इस कट ऑफ़ के अंतर्गत आते हैं तो मिल सकता है। अब देखो यूआर में 12000 तक को मिलेगा तो इनका यूआर में कितना है, तिरपन सौ चार है, तो इनको यूआर से इजीली मिल जाएगा, इनको यूआर से इजीली मिल जाएगा। ठीक है सर, चलिए एक और स्टूडेंट का रैंक कार्ड यहाँ पे देखते हैं। चलिए एक स्टूडेंट है यहाँ पे देख सकते हैं। अब इनका रैंक देखो, इनका रैंक जो है यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, यूआर में, यूआर में इनका रैंक सत्रह हजार पाँच सौ चौसठ है। अब सत्रह हजार पाँच सौ चौसठ है तो अब आपको लग रहा होगा सर इनको तो मिलेगा ही नहीं, लग रहा होगा ना। चलो एक बार यूआर रैंक हमने देख लिया, सत्रह हजार पाँच सौ चौसठ है। अब एक बार कैटेगरी रैंक भी देख लेते हैं, कैटेगरी रैंक एक बार कैटेगरी रैंक भी देख लेते हैं। अब कैटेगरी क्या है सर, इनका कैटेगरी एससी है, ठीक है, एससी कैटेगरी है और एससी में तेईस चौवन है। अब बताओ इनको यूआर से तो नहीं मिलेगा सर, ठीक है। यहाँ पे एससी कैटेगरी वाले बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी बात है कि आपको तो कॉलेज मिल जाएगा। अब देखो इनका यहाँ पे आप खुद देख सकते हो यूआर में इनका रैंक सत्रह हजार पाँच सौ चौसठ है और एससी में तेईस सौ चौवन है। तो देखो एससी में जीएनएम एक हजार रैंक तक वाले को मिलेगा और एएनएम एससी में तीन हजार रैंक तक वाले को मिलेगा। तो इनको एससी कैटेगरी से इजिली मिल जाएगा। एससी कैटेगरी में तेईस सौ चौवन रैंक है और तीन हजार रैंक तक वाले को एएनएम मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। बात आ रही है समझ में। तो इनका तेईस सौ चौवन है और यहाँ पे तीन हजार रैंक तक वाले को मिलना है, इजिली मिल जाएगा। अब एक और स्टूडेंट का देखते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब इनका रैंक आप देख सकते हैं, ठीक है, इनका भी रैंक आप देख लीजिए सर। अब इनका रैंक है, देखिए एक स्टूडेंट है शिल्पा कुमारी, यूआर में इनका रैंक अड़सठ सौ सतासी है और कैटेगरी में बाईस सौ छप्पन है, ठीक है। तो देखो अब इनको यानी आपको यूआर रैंक भी एक बार देखना है, एक बार कैटेगरी रैंक देखना है, लेकिन सबसे पहले आप लोग कैटेगरी रैंक देखिएगा, ठीक है। जैसे इनका कैटेगरी क्या है, ईबीसी है, ईबीसी, तो ईबीसी में तीन हजार रैंक तक वाले को मिल जाएगा और इनका रैंक कितना है, बाईस सौ छप्पन है, ठीक है। तो इनको कैटेगरी से भी मिल जाएगा और फिर उसके बाद यूआर भी देख सकते हो, यूआर में बारह हजार रैंक तक वाले को मिल सकता है और इनका कितना है, इनका अड़सठ सौ सतासी है। तो इनको देखो दोनों से मिल रहा है। अब ये बोर्ड डिसाइड करेगा कि इनको किस रैंक, मतलब इनका सिलेक्शन यूआर से लेगा या कैटेगरी से लेगा। अब ये बोर्ड डिसाइड करेगा। बहुत बच्चों को हो सकता है यूआर से भी मिले और कैटेगरी से भी मिले, ठीक है। तो इनको दोनों से मिल रहा है, यानी यूआर से भी मिल रहा है और कैटेगरी से भी मिल रहा है, यानी किसी ना किसी एक से अगर आपको मिल रहा है देन अच्छी बात है, है ना। अगर आपको यूआर से मिल रहा है तो भी अच्छी बात है, अगर आपका category S C S T है, बीसी है, एबीसी है, उससे भी मिल रहा है तो और भी अच्छी बात है, है ना। तो इनको दोनों से मिल रहा है, यूआर से भी मिल रहा है और कहीं ना कहीं कैटेगरी से भी मिल रहा है। आई होप आप समझ पा रहे होंगे। इसके बाद एक और स्टूडेंट है, चलिए यहाँ पे इनका थोड़ा सा हम जूम कर दें, आपको दिखा दें।
ये है सोनी कुमारी नाम है इनका, ठीक है, सोनी कुमारी नाम है। अब देखते हैं सोनी कुमारी, अब इनका यूआर में कितना है, तिहत्तर सौ सात है, तो समझ गए होंगे यूआर में तिहत्तर सौ सात है और बीसी में अट्ठाईस सौ नब्बे है। बीसी में कितना है, अट्ठाईस सौ नब्बे। अब आप बताओ, सबसे पहली बात देखो यूआर में कितना है, तेईस सौ सात है, बीसी में अट्ठाईस सौ नब्बे। तो सबसे पहली बात कैटेगरी में देखेंगे तो कैटेगरी में बीसी में देखो, बीसी में इक्कीस सौ रैंक तक वाले को इजीली मिल जाएगा, लेकिन इनका अट्ठाईस सौ नब्बे है, कोई चांस ही नहीं है, कोई चांस नहीं है, काफी ज्यादा डिफरेंस है इक्कीस सौ और अट्ठाईस सौ नब्बे में। तो हाँ, यूआर से, यूआर से देखिए बारह हजार रैंक तक वाले को अगर मिलेगा तो इनको तो इजीली मिल जाएगा। यूआर में इनका रैंक कितना है, तिहत्तर सौ सात है, तो इनको यूआर से मिल सकता है इजीली, ठीक है, कैटेगरी से नहीं मिल पाएगा, ठीक है। तो बोर्ड जो है दोनों रैंक मतलब दोनों आपका कंसीडर करता है, आपका जो कैटेगरी रैंक है वो क्या है, यूआर रैंक क्या है वो भी देखता है बोर्ड, ठीक है। चलिए इसके बाद चलिए एक और स्टूडेंट हैं, इनका भी देख लेते हैं, जान लेते हैं, ठीक है। ये हमारे सोनू कुमार भाई हैं, है ना। चलिए सोनू कुमार जी का यहाँ पे देखिए डीक्यू में, सोनू कुमार का डीक्यू में 25 रैंक है, ठीक है। और यूआर में कितना है, यूआर में चौहत्तर सौ सात है और ईबीसी में चौबीस सौ तिरालीस है। तो अब देखो यहाँ पे देखो सबसे पहले तो इनको डीक्यू से मिल जाएगा, क्योंकि जितने भी मेरे भाई हैं, है ना, अगर आपका डीक्यू में डेढ़ सौ रैंक तक भी है, डीक्यू में जितने भी बॉयज हैं, अगर आपका डीक्यू में डेढ़ सौ भी रैंक तक है, डीक्यू डिसेबल कोटा में, तो मिल जाएगा। तो इनका तो डीक्यू में 25 रैंक है, ठीक है, तो इनको डीक्यू से मिल रहा है, ठीक है। अब यूआर से भी मिल रहा है क्या इनको? देखो यूआर में 5000 तक वाले को मिलेगा और इनका यूआर में चौहत्तर सौ सात है, तो यूआर से तो नहीं मिल रहा। अब देखो ये ईबीसी कैटेगरी में भी आते हैं, तो ईबीसी में 3000 रैंक तक वाले को मिलेगा और इनका ईबीसी में कितना है, चौबीस सौ तिरालीस है, तो इनको ईबीसी से भी मिल रहा है। तो अब ये बोर्ड कंसीडर करेगा कि इनको डीक्यू से देना है या ईबीसी से देना है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे इनको डीक्यू से भी मिल रहा है, ईबीसी से भी मिल रहा है, यानी इनका भी फर्स्ट राउंड में आना ही आना है। अब देखिए मैं बात करूंगा हमारे वैसे छात्र जिनको अब पता चल गया होगा कि हमें तो अब भैया कोई कोर्स नहीं मिलने वाला, तो अब आपको क्या करना है, अब आपको नेक्स्ट ईयर के लिए तैयारी करनी है, नेक्स्ट ईयर के लिए तैयारी करनी है, अभी से ही लग जाइए, ठीक है। तो इसके लिए हमारा एक न्यू बैच आ चुका है, रैंकर बैच, जहां पे आपको live classes, recording video, notes, PDF, weekly test, doubt classes, complete notes और उसके बाद लास्ट फिफ्टीन ईयर्स का पीवाईक्यू भी करवाया जाएगा, ठीक है। ये बैच स्पेशली उन सभी बच्चों के लिए जिन्होंने अभी तैयारी शुरू की है या जो बच्चे अभी तैयारी शुरू करना चाहते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ आपको ऑल सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा, हर एक सब्जेक्ट के अलग-अलग टीचर होंगे और जो भी पढ़ाया जाएगा लाइव होगा, लाइव के बाद रिकॉर्डिंग वीडियो, नोट्स, पीडीएफ सारी चीजें मिलेंगी ऐप पे। तो सबसे पहले हमारा app in study with Ritesh install करना होगा, उसके बाद नंबर रजिस्टर करना होगा, पेड कोर्स में जाना होगा और वहाँ पे रैंकर बैच को सेलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद बाय now वाले ऑप्शन पे जाके कोर्स को परचेस करके इस नंबर पे मैसेज कीजिएगा, ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। धन्यवाद। वीडियो कैसी लगी आप लोग फीडबैक जरूर दीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में।